Good morning, MPS motivators में आपका स्वागत है। आज हम BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए reasoning में एक नया टॉपिक लेकर आए हैं। आइए देखते हैं। ये सब क्वेश्चन कुछ अलग पैटर्न का है। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या किया है। चारों तरफ के नंबर को ऐड करेंगे तो आएगा 14, और 14 में हम क्या ऐड करेंगे, यहाँ 27 लिखा है, तो 14 में हम 13 ऐड करेंगे तो 27 इसको यहाँ पे लिख दिया है। फिर इसमें चेक करेंगे हम, चारों को जोड़ेंगे, 6 5 3 2 को जोड़ेंगे तो आएगा 16, और 16 में क्या जोड़ेंगे कि मेरा 37 आया है। ठीक है, तो यहाँ 13 जोड़ रहा है और यहाँ 16 में क्या जोड़ेंगे हम कि 37 आएगा, तो यहाँ 21 जोड़ रहा है और 13 से 8 बढ़ा के यहाँ पे 21 जोड़ा है इसमें, तो यहाँ पे बीच का नंबर आया है। तो इसी तरह हम आगे वाले में भी चेक करेंगे, इसके चारों ओर के नंबर को जोड़ेंगे, 2 5 9 2 को जोड़ेंगे तो 18 आएगा, और यहाँ 13 में 8 जोड़ के 21 जोड़ा, तो अब 21 में 8 जोड़ के यहाँ हम 29 जोड़ेंगे तो मेरा आ जाएगा 47, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, यहाँ पे हो जाएगा 47। ये इसका सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें क्या किया है, सबका स्क्वायर रूट किया है, 16 का स्क्वायर रूट किया है, फिर 36 का स्क्वायर, 16 का होगा 4, 36 का होगा 6। इसमें इस दोनों को जोड़ के यहाँ 10 लिखा है, 6 4 10 लिख दिया है यहाँ। नेक्स्ट में चेक करते हैं हम, इसका स्क्वायर रूट हो जाएगा 5 और इसका हो जाएगा 8, 8 और 5 को जोड़ के लिखा है यहाँ 13। ठीक है, नेक्स्ट में फिर चेक करते हैं हम, 9 का 3 हो जाएगा और 81 का 9 हो जाएगा, 9 3 12, यहाँ क्या हो जाएगा 12, जो कि मेरा ऑप्शन नंबर ए है, यही सही आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को। ट्रायंगल में हम बेस पे देखेंगे 1 2 3 4 5, 5 है, फार्मूला होता है n into n plus one by two, इस फार्मूला पे हम इसमें काउंट करेंगे तो एन यहाँ पे 5 हो गया, तो 5 into five plus one by two, five into six by two, fifteen हो जाएगा, यहाँ 15 हो गया। उसी तरह यहाँ देखेंगे हम 1 2 3 4, ठीक है, 4 है यहाँ पे, तो एन बराबर 4 हो गया, तो 4 into four plus one five by two, ten हो जाएगा। फिर उसी तरह इस पर भी हम देखेंगे 1 2 3 4, फिर यहाँ भी 10 आ जाएगा, तो टोटल मेरा 10 प्लस 10 प्लस 15 कितना आ गया 35। और एक ये बड़ा सा ट्रायंगल और ये बीच में एक ट्रायंगल है, इसको काउंट करेंगे टोटल टू हो जाएगा। टोटल मेरा ट्रायंगल कितना हो गया? सैंतीस, ठीक है। टोटल ट्रायंगल का संख्या हो जाएगा सैंतीस। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ए से सी तक जाने में टू ऐड किया है, एच से के तक जाने में थ्री ऐड किया है, ओ से एस तक जाने में फोर ऐड किया है और पी से यू तक जाने में फाइव ऐड किया है। चेक करते हैं, ए बी छोड़ के सी लिखा, एच आई जे के लिखा, O P Q R S लिखा और P Q R S T U लिखा, ठीक है। इसी तरह हम इसमें चेक करेंगे, पहले वाले में टू ऐड किया है तो बी में हम ऐड करेंगे दो, फोर होगा, फोर पे डी आता है, डी वाला ऑप्शन हम चेक करेंगे, एक दो तीन, तीन ऑप्शन है, ये दोनों तो पहले ही ख़त्म हो गया। अगला हम चेक करेंगे जे, जे में हम तीन ऐड करेंगे, यहाँ एच में तीन ऐड करके यहाँ लिखा है के, तो उसी तरह यहाँ जे में हम थ्री ऐड करके लिखेंगे, तीन आगे लेटर लिखेंगे, थ्री आगे लिखेंगे, जे के एल एम, एम हो जाएगा, एम वाला ऑप्शन इसमें डी के बाद एम सिर्फ इसी में है, तो यही मेरा सही आंसर हो जाएगा। जब सेकंड लेटर पे ही हमको पता चल गया तो आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें समय लगेगा ज़्यादा, इसीलिए हम इसी को टिक करेंगे, बाकी कोई ऑप्शन में सेकंड नंबर पे एम नहीं है। फिर भी हम चेक करके देख लेते हैं एम, उसके बाद यहाँ ओ में फोर बढ़ा के यहाँ एस लिखा है, उसी तरह यहाँ भी एम में हम फोर बढ़ा के क्या लिखेगा वो देखते हैं, M N O P Q, Q है यहाँ पे, और फिर उसी तरह पी में यहाँ फाइव बढ़ा के यू लिखा है, तो एफ में हम फाइव बढ़ाएंगे, F G H I J K, K यहाँ है, तो यही मेरा ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन जो आज हमने बताया वो सब क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट है और BPSC के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो आप हमारे वीडियो को देखें, लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और हमारे वीडियो में अगर कोई भी दिक्कत आए तो इस व्हाट्सएप नंबर पे आप क्वेश्चन भेज सकते हैं, कोई भी दिक्कत हो इस पे बोल सकते हैं, आपको उसका सॉल्यूशन मिलेगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। धन्यवाद।